ये कहानी पंद्रह वर्ष की एक ऐसी नाबालिग लड़की की है जिसके साथ लगातार पाँच लोगों ने यौन शोषण किया। पाँच लोग लगातार उसके साथ दुष्कर्म करते रहे और वह अपनी बात किसी को भी बता नहीं पाई। जी हाँ, पंद्रह वर्ष की इस लड़की की कहानी यह है कि इसकी माँ का निधन पहले ही हो गया था और इसके पिता नौकरी करने के लिए चले जाते थे। घर के ठीक सामने एक दुकानदार रहता था जिसका नाम है व्यापारी नरेश पिता श्रवण खंडारे। इसके पास जब ये गई सामान लेने के लिए तो नरेश द्वारा इस नाबालिग लड़की का यौन शोषण किया गया, यानी इसके साथ दुष्कर्म किया गया। इसके बाद यह सिलसिला लगातार चलता रहा। सबसे शर्मनाक बात यह है कि इस पूरे घटनाक्रम के बाद नरेश खंडारे का बेटा निहार खंडारे ने भी इस लड़की के साथ दुष्कर्म करना शुरू कर दिया। यानी पहले पिता ने दुष्कर्म किया, उसके बाद उसके बेटे ने भी नाबालिग लड़की के साथ दुष्कर्म करना शुरू किया। दुष्कर्मों का सिलसिला यहाँ तक नहीं थमा। बालिका को डरा धमकाकर पिता पुत्र के नाबालिग रिश्तेदार ने भी उसके साथ जाती शुरू कर दी। यानी पहले पिता, फिर पुत्र और उसके बाद उसके नाबालिग रिश्तेदार भी इस लड़की के साथ दुष्कर्म करने लगे। नाबालिग ने अपने भाई यानी मामा के बेटे गौरव को जब ये पूरी घटना की जानकारी दी तो यहाँ भी उसके साथ चोट हुई। उसके ममेरे भाई गौरव द्वारा अपने एक दोस्त के साथ दुष्कर्म करने की वारदात फिर से की गई इस लड़की के साथ। यानी आरोपी गौरव ने मोहल्ले में बालिका को लेकर बातें की तो बालिका के ममेरे भाई मुन्ना तक भी इस बात की जानकारी पहुँच गई। मुन्ना ने भी अपनी ममेरी बहन पर गंदी नज़र रखी और अपने दोस्त भरत को अपनी बहन के पीछे लगा दिया। कुल मिलाकर जब ये दोनों एक दिन नाबालिग लड़की अकेली थी तो उससे दुष्कर्म करने के लिए पहुँचे और बाद में यह पूरा मामला सामने आया, क्योंकि इन सब बातों की अति हो चुकी थी। उस लड़की ने सारे वाकये अपने पिता को बताए। कुल मिलाकर जब इसे थाने ले जाया गया तो पता चला कि लड़की की मां नहीं होने से अपनी पीड़ा किसी को बता नहीं पाती थी। पिता और समाज में बदनामी के डर से वह सहमी सहमी रहती थी। जब इस बारे में पुलिस वालों ने उसकी काउंसलिंग की और खुद टीआई ने उसे एक भाई की तरह मदद करने का आश्वासन दिया तो उसने अपने बयानों में सभी की हरकतों का खुलासा करते हुए सिलसिलेवार पूरी घटनाएँ बताई। इसके बाद पुलिस ने पीड़ित बालिका की रिपोर्ट पर छह लोगों पर जाति का केस दर्ज किया। इसमें से एक नाबालिग होने के कारण उसे बाल संप्रेक्षण गृह भेजा गया। बाकी टीआई ने बताया कि आरोपी नरेश खंडारे और गौरव को तीन दिन के रिमांड पर लिया गया। इंदौर की यह पूरी घटना बताती है कि किस तरह से जातियां लड़कियों के साथ की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.